दोस्तों, कल के दिन में सभी को जवाब मिल गया। कल के दिन के दोनों के दोनों डब्ल्यू के मैच मैंने आपको क्लीन स्वीप कराए थे। आज एक बार फिर से सिडनी और पर्थ के बीच होने वाले पहले डब्ल्यू मैच के बारे में एनालिसिस करेंगे। यहाँ पर आपको कैसे पैसे कमाना है, सारे चीजों के ऊपर वन बाय वन बात करेंगे। सबसे पहले यहाँ से बी मुनी को लेकर के चलेंगे, जिसने लाइन से दो मैचेस में गजब की बल्लेबाजी करके दिया हुआ, जो कि जो कि वुमेन्स के मैच में कम ही देखने को मिलता है, लेकिन इस सीजन में काफी फॉर्म में नजर आई है, कभी भी फ्लॉप जल्दी हुई नहीं है, तो जरूरी प्लेयर रही है। चूंकि ये वाला जो मैच है कहीं ना कहीं पीएस की टीम के जीतने के चांस और भी ज्यादा हैं, तो पीएस के प्लेयर्स को ऊपर आपको पूरा का पूरा भरोसा करके चलना है। भले ही ये जो मैच होने वाला है ये सिडनी में होगा, लेकिन इस वाले वेन्यू के ऊपर कम मैचेस खेले गए हैं। ये नया स्टेडियम है, यहाँ पर मैचेस नहीं खेले गए हैं, लेकिन हाँ मेरे पास इस पिच का एनालिसिस फिर भी है। इस वेन्यू के ऊपर स्पिनर आपको गेम में जरूर नजर आएंगे। आखिरी के पांच मैचेस में यहाँ पे सत्रह विकेट पेसर्स, ये सॉरी स्पिनर्स को मिले हुए हैं, सोलह विकेट जो है पेसर्स को मिले हुए हैं। यहाँ पर स्पिनर गेम में रहेंगी, लेकिन अगर जो टीम मैच जीतने वाली है, अगर उसकी टीम सेकंड बॉल कर रही है तो उनके स्पिनर यहाँ पे और भी गजब की बॉल करके देंगे। यानी कि स्पिनर्स के ऊपर आपको पूरा पूरा ध्यान दे करके चलना है। यहाँ पर स्पिनर आपके लिए काफी हावी रहेंगे, पेसर्स भी अच्छे रहेंगे, लेकिन जिसकी टीम पहले बॉल करेगी उसी के पेसर्स को आपको ध्यान दे करके चलना है। बी मुनी जो कि बल्लेबाजी में ओपनर आ रही है, इस समय रन भी बना रही है और किसी भी मैच में जल्दी फ्लॉप भी नहीं है, जरूरी प्लेयर रहेगी, जीतने वाली टीम की प्लेयर है और इस समय ऐसा विकेट कीपर भी खेल रही है, यानी कि कैच, रन आउट, स्टंपिंग ये सब भी यही करेगी, तो कहीं ना कहीं काफी अच्छा एडवांटेज है। अगर पीएस की टीम आपको लग रहा है कि मैच आसानी से जीतने वाली है वन साइडेड, तो अपने जीएल की टीम में आप इसको वीसी बना करके चल सकते हो। लेकिन हाँ, कैप की चॉइस से थोड़ा सा दूर रखना। सबसे पहले यहाँ से सी अत्तापत्तू, ये अकेली प्लेयर है श्रीलंका की इंटरनेशनल टीम के लिए कप्तानी करती है। ये अकेली प्लेयर है जो कि सिडनी की टीम को मैच जिता सकती है, क्योंकि सिडनी की टीम भी इतनी कमजोर टीम नहीं है, शुरू के मैचेस में काफी जबरदस्त परफॉर्म करके आई हुई है। बस प्रॉब्लम यह है कि जब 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 सिडनी की ओर से सी अत्तापत्तू फ्लॉप हुई है, वहां पर सिडनी की टीम ने अपना पूरी तरीके से दमखम खराब किया है। यानी कि सी अत्तापत्तू जो है ना मेनली आपको बल्लेबाजी में परफॉर्म करके देगी, और जब जब सिडनी की टीम ने मैच चेस किया वहां पे और भी अच्छा परफॉर्म किया है। पहले बल्लेबाजी करते हुए कई बार ये फ्लॉप भी हुई है, लेकिन चेस करते हुए ज्यादातर मैच में इसने अच्छा परफॉर्म किया हुआ है। तो अगर इसकी टीम सेकंड बल्लेबाजी कर रही है, चूंकि, चूंकि आपको तीन ओवर के करीब बॉल भी करेगी, तीन ओवर के करीब बॉल भी करेगी, स्पिनर है और कहीं ना कहीं काफी बड़े लेवल की प्लेयर है, तो इसको आप अपनी टीम में कैप और वीसी बना करके चल सकते हो।
डिवाइन की बात करें, मेनली आपको तब अच्छा परफॉर्म करती है जब इसकी टीम पहले बल्लेबाजी करती है। क्यों? क्योंकि पहले बल्लेबाजी करते हुए ना लंबे लंबे छक्के मारने की इसके पास अपॉर्चुनिटी रहती है और लंबे छक्के मारना ही इसकी सबसे पसंदीदा चीज है। और सोफिया डिवाइन एक ऐसी प्लेयर है जो कि बिना प्रेशर के ज्यादा अच्छा खेलती है। तो जब जब इसकी टीम पहले बल्लेबाजी करती है, सोफिया डिवाइन के चलने के चांस और भी ज्यादा रहते हैं। प्लस इस समय आपको तीन से चार ओवर बॉल भी कर रही है, तो ये दोनों प्लेयर आपके लिए कैप और वीसी के लिए काफी अच्छे रहेंगे। लेकिन हाँ, जो भी टीम आपको लग रहा है कि मैच जीतने वाली है ना, उसी के प्लेयर को आपको कैप बना करके चलना है। और हमें लग रहा है कि ये जो मैच है पीएस की टीम जीतने वाली है, तो सोफिया डिवाइन आपके लिए कैप के लिए एक अच्छी प्लेयर रहेगी। मैं किसको बनाऊंगा आगे देखेंगे। उससे पहले अगर आप इस मैच में मेरे टीम से पैसे लगाने का सोच रहे हो, मेरे फैंटेसी की टीम से खेलना चाह रहे हो, तो उसके लिए आपको हमारे Telegram चैनल पर ज्वाइन होना पड़ेगा, जहां पर ज्वाइन होना आपके लिए एकदम फ्री है। तो फ्री चीज को बिल्कुल ही मिस मत करना। हमारे Telegram चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स में पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। आगे आने ले डब्ल्यू के सारे मैचेस की फाइनल टीम आपको इसी चैनल को मिल जाएगी, जहां पर सिक्सटी टू थाउजेंड के करीब सब्सक्राइबर, यानी कि लोग पहले से फ्री में ज्वाइन है, आप भी ज्वाइन जरूर हो जाना। उसके अलावा अगर आप इस हमारे YouTube channel को आप पहली बार आए हो, नए आए हो, तो YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन जरूर कर लेना। आगे आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाएंगी। चलो वापस आओ, वापस आओ। बॉलिंग ऑप्शन है एलिना किंग, पीएस की टीम जीतने वाली है, पीएस की सबसे मेन बॉलर है। वुमेन्स के मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम सबसे मजबूत है और एलिना किंग वुमेन्स की टीम के लिए इंटरनेशनल लेवल का मैचेस खेलती है, जरूरी प्लेयर है। यहाँ पर स्पिनर को बॉल टर्न भी मिलेगा, लेकर के चलने वाले हैं। एच डार्लिंगटन, इसको निकालना यानी कि आपका हारना एक बराबर है। ये एक ऐसी प्लेयर है जब भी फॉर्म में नजर आ रही है ना, जब इसकी टीम मैच हार रही है तब भी अच्छा परफॉर्म कर रही है। अक्सर देखा जाता है जब टीमें मैच हारती है उनके पेसर्स फ्लॉप होते हैं, लेकिन इसके केस में ऐसा बिल्कुल नहीं है। ये आपको कैसे ना कैसे विकेट निकाल करके दे रही है और सीधा क्लीन बोल्ड करती है, तो वहां पे आपके लिए प्रॉब्लम होगा। अगर आप इसको निकालने का सोच रहे हो तो वो आपके लिए काफी रिस्की रहेगा, चाहे पहले बॉल हो या सेकंड बॉल हो। कई बार देखा है कि सेकंड बॉल रहता है वहां पे, भले इसकी टीम मैच हारे लेकिन ये आपको गजब की बॉल करके दे देती है। तो वहां पे आपके लिए जरूरी प्लेयर है कि मैं लेकर के जरूर चलूंगा, ये चीज का आपको ध्यान दे करके चलना है। सी एस वर्थ, इस वेन्यू की बात करें या फिर इस टीम की बात करें, ये इस समय फॉर्म में है और ज्यादातर मैच में गजब की बॉल करके दिया। सीरीज के शुरू में भी अब वापस से फॉर्म में आ गई है। सामने वाली टीम कहीं ना कहीं अगर सी अतापतु फ्लॉप हो रही है, वहां पे अच्छे खासे सी एस वर्थ को विकेट मिल सकते हैं। जीतने वाली टीम की प्लेयर है, चार ओवर पूरा करेगी, जरूरी प्लेयर रही है। अब यहाँ पे ध्यान देना है, ये जो मैच होने वाला है ना, ये सिडनी में होने वाला है, यानी कि सिडनी थंडर्स के।
होम ग्राउंड पे। यहाँ पर स्पिनर को बॉल टर्न भी मिलेगा और एल स्मिथ जो है एक स्पिनर बॉलर है। आखिरी वाला मैच इनका अच्छा नहीं गया, लेकिन उसके बावजूद भी एडिलेड के खिलाफ इसको तीन तीन विकेट मिला। उससे पहले भी इसने पर्थ के खिलाफ ही एक विकेट मिला हुआ है। तो वापस से मैं इसको लेकर के चलूंगा मेनली तब जब इसकी टीम सेकेंड बॉल कर रही है। मैं आपको मेनली कहूंगा कि लॉरेन स्मिथ एक अच्छी बॉलर है, अगर इसको मौका पूरा मिल रहा है, अगर ये चार ओवर पूरा कर रही है, अगर स्पिनर के लिए यहाँ पे थोड़ी सी भी मदद मिलेगी तो वहाँ पे गजब की बॉल करके देने के चांस है। और ये जो एक बॉलर है ना, ज्यादातर मैच में आपको अच्छी बॉल करके देगी। अगर सामने कोई लेफ्टी बल्लेबाज होगी ना तो उसके खिलाफ तो आपको एकदम से गजब की बॉल करेगी। तो ये चीज को आपको पूरा पूरा ध्यान दे करके चलना है। टी पेस्कल जो कि पर्थ की एक पेसर बॉलर है, शुरू में दो ओवर करेगी, एक ओवर आखिरी में करेगी, ज्यादातर मौकों पे तीन से चार ओवर पूरा करती है। अगर पीएस की टीम पहले बॉल कर रही है वहां पे आप टी पेस्कल को लेकर के चल सकते हो, क्योंकि पीएस की टीम के ही मैच जीतने के चांस है। एस बेट्स भले ही स्पिनर है, लेकिन पूरे के पूरे सीजन में खराब परफॉर्म किया है, लेकर के नहीं चलेंगे। एल मिल्स भले ही स्पिनर है, लेकिन इसके ओवर कई बार कम किए जाते हैं, कई बार ये एक ही ओवर कर रही है, वहां पर आपके लिए रिस्क रहेगा। पी क्लियरी जीतने वाली टीम के प्लेयर है, लेकिन ज्यादातर मौकों पे इसको दो ओवर ही बॉल देते हैं और दो ओवर बॉल करने के लिए हम अपनी टीम में लेकर के नहीं चल पाएंगे। ए एच आर पीएस की टीम के जीतने के चांस है, आखिरी वाले मैच में इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाई है, देख सकते हो। तो मुझे लगता है कि आपके वाले मैच के लिए आपके लिए जरूरी प्लेयर रहेगी, क्योंकि बल्लेबाजी में भी नंबर छह पे आकर के कई बार रन भी बना रही है। अब बॉलिंग से भी आपको कम से कम तीन ओवर से चार ओवर करेगी करेगी। अगर सामने वाली टीम मैच हार रही है वहां पे गजब की बॉल करके आपको दे सकती है। एस जो जॉनसन हारने वाली टीम की प्लेयर नजर आ रही है, बॉलिंग से कई बार आप इसके ओवर भी कम कर रहे हैं। आखिरी वाले मैच से दो ही ओवर किया, यानी कि और एक ओवर मिलने के चांस थे मैक्सिमम, यानी कि तीन ओवर मैक्सिमम करती। अब बल्लेबाजी में तो काफी नीचे आ रही है, मेनली बॉल से ही आपको अच्छा करेगी, बल्लेबाजी में रन बना सकती है, लेकिन पूरे सीजन में इसने सिर्फ एक ही मैच में बल्लेबाजी में रन बनाया, जिस मैच में सिडनी थंडर्स की टीम के लिए इसने कप्तानी किया, बस उसके अलावा कभी नहीं। एन सीवर ब्रुंत पीएस की टीम के लिए ना इस समय काफी अच्छी बल्लेबाज, जीतने वाली टीम है। अगर इसकी टीम की पहले बल्लेबाजी है, अगर पीएस की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, वहां पर आप एन सीवर को ले लेना। लेकिन अगर पीएस की टीम मैच चेस कर रही है वहां पर लेकर के नहीं चलेंगे, क्योंकि बल्लेबाजी में नंबर चार पर है, पीएस की टीम के जीतने के चांस है। और अगर पीएस की टीम को मैच जीतना है ना तो शुरू के तीन बल्लेबाज आपको अच्छा परफॉर्म करेंगे ही करेंगे। वहां पर एन सीवर को कितना मौका मिलेगा कितना नहीं जरूरी नहीं है। एम कैप बल्लेबाजी में भी नंबर पांच पे आ रही है, बॉलिंग से भी चार ओवर पूरा कर रही है, शुरू में दो ओवर कर रही है, एक ओवर बीच में कर रही है, एक ओवर आखिरी में कर रही है। गजब की प्लेयर है, साउथ अफ्रीकन इनफॉर्म प्लेयर है, लेकर के जरूर चलना।
हैदर नाइट जो कि सिडनी थंडर्स की टीम को से कप्तानी कर रही है, बल्लेबाजी में आपको नंबर चार पे आ रही है, बॉलिंग से भी इस समय आपको कई बार एक दो ओवर कर रही है, लेकर के चल लेना क्योंकि आपको इस समय फॉर्म में पी लिचफील्ड, अगर सिडनी की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है वहां पर मैं ले लूंगा, क्योंकि आखिरी वाले मैच से फ्लॉप हुई है, जैसा कि मैंने आपसे बोला था, जैसा कि मैंने अपनी टीम से नहीं लिया था वहां पे फ्लॉप भी हुई, उससे पहले वाले मैच से परफॉर्म किया है, उससे पहले वाले मैच से फ्लॉप हुई है, तो लेकर के चलना जरूरी है अगर इसकी टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है। लेकिन अगर कहीं मैच चेस कर रही है तो ये कंफर्म है कि एच नाइट और पी लिचफील्ड ये दोनों में से कोई एक जरूर फ्लॉप होगी अगर सिडनी की टीम मैच चेस कर रही है। तो अगर चेस कर रही है आप जीएल की टीम बना रहे हो, दोनों में से किसी एक ही को लेकर के चलना, क्योंकि हैदर नाइट बॉलिंग से आपको ज्यादा कोई मौका मिल नहीं रहा है। बल्लेबाजी में नंबर चार पर ये मेनली पचास ओवर की प्लेयर है, बीस ओवर के लेवल का कई बार अच्छे रन बना भी रही है, लेकिन कोई ना कोई फ्लॉप जरूर हो जाएगी क्योंकि सिडनी की टीम के मैच हारने के चांस है। टी विल्सन बल्लेबाजी में ओपनर आ रही है, लेकिन अभी के लिए मैं इनके ऊपर ध्यान दे करके चल रहा हूं। अगर मान लो कि पीएस की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है, सीवर को लूंगा, वहीं अगर पहले बल्लेबाजी सिडनी की टीम कर रही है वहां पे पी लिचफील्ड को लेकर के चलूंगा। एक ये चेंज मेरी टीम में होगा, जिसकी भी टीम पहले बल्लेबाजी करेगी उसको लेकर के चलेंगे। सेम वही चीज मैं आपको कहूंगा कि अगर सिडनी की टीम पहले बॉल कर रही है मैं वहां पे लॉरेन स्मिथ को लेकर के चलूंगा, सिडनी की टीम पहले बल्लेबाजी कर रही है वहां पे टी विल्सन को लेकर के चलूंगा। यानी कि टॉस के बाद मेनली मेरे टीम में डिपेंड रहेगा कि क्या क्या चेंज होंगे। बाकी टॉस होने के बाद जो भी हमारी फाइनल टीम होगी वो मैं अपने Telegram चैनल का आपको फ्री में भेज दूंगा। हमारे चैनल का लिंक आपको इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ लिंक मिल जाएगा, जहां से आप फ्री में ज्वाइन हो पाओगे। वहीं पे मैं अपनी फाइनल टीम भेज दूंगा, जिससे भी खुद अपने पैसे लगाऊंगा। हमारे चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ ना मिले तो सीधे सीधे कमेंट सेक्शन बॉक्स से जाना। सबसे पहला आपको जो कमेंट पिन किया हुआ देखने को मिलेगा उसमें आपको लिंक मिल जाएगा, फ्री में ज्वाइन होना मत भूलना। सोफिया डिवाइन को कैप और सी अतापत्तू को वीसी बना करके चल रहा हूं, क्योंकि लेकिन अगर मान लो कि पीएस की टीम पहले बॉल कर रही है तो वहां पे आप सी अतापत्तू को भी कैप बना करके चल सकते हो। अभी के लिए मैंने यही टीम बनाया है क्योंकि मुझे लगता है पीएस की टीम मैच जीतने वाली है। बाकी जो भी फाइनल टीम होगी मैं अपने Telegram चैनल को आपको फ्री में भेज दूंगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन बॉक्स से पिन किया हुआ मिल जाएगा। फ्री में ज्वाइन होना मत भूलना, वहीं पर मैं अपनी फाइनल टीम आपको भेजने वाला हूं। उसके अलावा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा, यूजफुल लगा, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। आपके लिए फ्री का लाल बटन है, इसके लिए हम बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे हैं, तो सब्सक्राइब करना मत भूलना।